बदलते हुए मौसम में अद्रक और मुलठी का बहुत ही मैत्व है अद्रक और मुलठी इन दोनों की तासीर काफी गरम होती है आप इन सब को सबजीयों में, अपने वेजटेबल सूप्स में तो इस्तेमाल कर ही सकते हैं इसके अलावा अगर आप एक आमले का जूस और थोड़ी सी अद्रक इन दोनों का जूस आप मिला कर लेते हैं तो आप सर्दी रुकाम से बचे रहेंगे और आपको इम्मिनिटी भी मिलेगी इसके अलावा जो मुलठी का हमने जिकर किया, मुलठी की आप चाय बना सकते हैं चाय के रूप में बना कर जिसको आप अच्छी तरह से उबाले, काड़े, एक काड़े की फॉर्म में बनाए तो आप सर्दी रुकाम से बचे रहेंगे